हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों की स्पेशल रेसिपी गोभी के पराठे। वो भी इतने अच्छी तरीके से बनाकर बना बनाएँगे कि आप खाते ही रह जाएँगे। अक्सर हम सर्दियों में माँ के हाथ के ही पराठे बनाते हैं, बनाकर खाते हैं, क्योंकि हमें दिक्कत आती है बेलने में और पराठा बनाने में। तो आज हम टिप्स के साथ बनाएँगे, तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप गेहूँ का आटा लिया है और टेस्ट अकॉर्डिंग हम नमक डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें आटा गूंथना है। एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और हमें चिकना आटा, लचीला आटा बनाना है। तो इस तरह से हम आटे को लगा लेंगे अच्छी तरह से, थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के। और आज मैं टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बताऊंगी कि कई लोगों के पराठे फट जाते हैं, अच्छे नहीं बनते, और जो बैचलर रहते हैं उसके लिए बेस्ट। तो इस तरह से हाथ से मसल मसल कर हम इसे चिकना कर लेंगे। जितना चिकना और लचीला होगा इतना ही पराठा हमारा अच्छा बनेगा। तो हमें इस तरह से मसल कर फिर हमें ऑयल डाल के फिर मसल कर उसे रेस्ट पे रखना है। तो अच्छे से मसल कर बनाना है। उसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए कि हमें पराठा बेलने तो फटने की डर भी ना रहे, इतना लचीला बनाना है। तो इस तरह से ऑयल लगाकर मसल कर हम इसे गीला कपड़े में 10 से 15 मिनट तक रेस्ट पर रख देंगे। यहाँ पे मैंने एक छोटी गोभी ली थी और गोभी को मैंने धोकर सूखा कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। और जो ग्रेटर है वो मीडियम वाला लिया है मैंने, हर घर में कद्दूकस होता ही है, तो ये मीडियम वाला कद्दूकस है जिसे कि बहुत बढ़िया भी नहीं और छोटी भी नहीं। अगर ज़्यादा छोटी होगी तो उसमें पानी छोड़ देगी, बढ़िया होगी तो बेलने में अच्छा नहीं रहेगा, तो मीडियम ग्रेट करें। और हमने ग्रेट कर लिया है। अब हम सीक्रेट टिप से ये उसमें थोड़ा सा पानी रह जाता तो इसे कैसे निकालें, तो इसमें एक बाउल पर एक कपड़ा रख दीजिए बड़ा सा अच्छा सा क्लीन, और उसमें ग्रेट की हुई गोभी डाल दीजिए और उसमें से हम पानी निचोड़ लेंगे। जितना पानी निचोड़ लेंगे उतना अच्छा रहेगा, हमारे पराठा अच्छा बनेगा। इस तरह से उसमें आटिए लगा दीजिए और उसमें से जितना निकले उतना पानी हम निचोड़ कर निकाल लेंगे। तो इस पानी का भी आप यूज़ कर सकते हैं आटा बना लगाने में और सब्जी में इसको डाल दीजिए तो पानी भी यूज़ हो जाएगा। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं, बिल्कुल ही पानी नहीं रहेगा, अच्छा सा बन जाएगा। तो इसमें हम घर में रहेंगे रहने वाले ही मसाले बना डालेंगे। तो पहले स्प्रेड कर देते हैं, बिल्कुल पानी नहीं है। यहाँ यहाँ पे मैंने एक चम्मच जितना ग्रेट किया हुआ जिंजर लिया है, वो जो गोभी के पराठे की जान है बिल्कुल वही डालना है, बहुत अच्छा लगता है। एक चम्मच एक मिर्च मैंने काट कर डाली है, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच मैंने अजवाइन मसल कर डाली है।
आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया जीरा, आधा चम्मच आमचूर, दो चुटकी जितनी हींग और चुटकी जितना गरम मसाला और हरा धनिया अच्छे से डालना, क्योंकि ये पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं। हींग ऑप्शनल है, हींग से पराठे का स्वाद अच्छा रहता है और डाइजेस्टिव करने में भी बहुत ही अच्छा रहता है। तो इस तरह से हम हम मसाला को अच्छे से मिक्स कर देंगे गोभी के साथ। आप सोचते होंगे कि मैंने सॉल्ट नहीं डाला है, नमक नहीं डाला, क्यों नहीं डाला? तो मैं वो भी आपको बता देती हूँ। नमक डालने से क्या होता है कि मसाला हमारा पानी छोड़ देगा तो हमें बेलने में दिक्कत आएगी। तो पहले हम मसालों को इस तरह से तैयार कर लेंगे, फिर हम जब पराठा बनाएँ तब लास्ट में ही हमें सॉल्ट ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पे अभी मैं पराठा बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे लास्ट में ही ऐड किया है। अगर पहले कर देंगे तो आपको पराठा बेलने में दिक्कत आएगी, पानी छोड़ देगा। तो जब पराठा बनाना हो तभी नमक डालना। यहाँ पे हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गए तो हम फिर से उसे अच्छे से मस लेंगे। जितना चिकना होगा इतना पराठा बनाने में अच्छा रहेगा। तो यहाँ से हम बड़ी सी लोई लेंगे, जो हम घर में अक्सर रोटियाँ बनाते हैं इससे बड़ी, क्योंकि हमें पराठा बेलना है तो थोड़ी सी बड़ी लोई लेंगे और उसे अच्छी तरह से पहले बेल लेंगे। तो पराठा कोई कई तरह से बनाते हैं, ट्रायंगल, रोटी जैसा, अगर आप चाहें तो। मैं यहाँ पे स्क्वायर में बना रही हूँ, तो किस तरह से बनाना है वो भी मैं आपको सिखाऊंगी। इस पराठा जो बैचलर है उसके लिए बहुत ही काम का है, क्योंकि ये इस पराठे फटेगा भी नहीं और बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा। तो यहाँ पे मोटी रोटी बेल ली है मैंने, ऊपर हम स्टफिंग रख देंगे गोभी का और हम स्क्वायर में दोनों साइड इस तरह से रख देंगे। तो चारों साइड आप अच्छे से प्रेस और हथेली से अच्छे से प्रेस कर देंगे, थोड़ा थोड़ा सा हल्का हल्का तो से अच्छे से, जिससे कि बेलने में अच्छा लगा रहेगा, प्रॉब्लम्स नहीं आएगी और ये पराठा फटेगा भी नहीं। तो इस तरह से हम अच्छे से पहले स्क्वायर में रख दे दें, फिर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे, फिर हम हल्के हाथों से बेलेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इजीली पराठा बेल गया और टूटा भी नहीं, बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो इसी तरह से मैं सारे पराठे को बेल लूँगी और मैं यहाँ पे आपको दो पराठे बनाना बेलना सिखाऊंगी। सर्दियों की मौसम आते ही गोभी बहुत ही अच्छी मिलती है और अक्सर हमारे घर में कुछ ना कुछ नया बनता है, लेकिन जब गोभी के पराठे की बात आती है तो सब अपनी मम्मी पर डिपेंड रहते हैं कि अपनी मम्मी अच्छा सा बनाए। लेकिन बैचलर है, आप ट्राई कर सकते हैं, इस तरह से बनाएंगे तो आपके पराठे भी बहुत ही अच्छे बनेंगे और फटेंगे भी नहीं और फूल के तैयार होंगे, बहुत ही अच्छी बने। और इस तरह से आप स्टफिंग बनाएंगी तो आपको स्टफिंग कभी नहीं बिगड़ेगी, इतनी अच्छी बन के तैयार होगी। तो इसी तरह से मैंने चारों तरफ से फोल्ड कर लिया है और थोड़ा सा हाथ से प्रेस कर दिया, जिससे कि पराठा अच्छे से, और थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर देंगे, फिर हम हल्के हाथों से बेल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आसानी से बेलने में कोई दिक्कत नहीं आती और बहुत ही अच्छी तरह से हम बेल सकते हैं और टूटेगा भी नहीं। तो इस तरह से मैं सारे पराठे को बेल लूँगी।
और यहाँ पे मैंने गैस पे जो रोटी वाला तवा होता है ना, आयरन तवा, वही मैंने लिया, वो गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। तो इस पर हम जो ऊपर वाला पार्ट होता है पराठे का, वही हम नीचे की साइड डालेंगे और दो मिनट के बाद साइड, दो मिनट के बाद हम साइड पलट देंगे। फिर हम उसके ऊपर ऑयल डाल देंगे और स्प्रेड कर देंगे और साइड पलट देंगे। फिर हम उसके ऊपर ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम अच्छे से पराठे पर लगा लेंगे, जिससे कि पराठा हमारा अच्छे से सीखे। तो पहले हम इस दोनों साइड अच्छे से ऑयल लगा लेंगे, फिर हम सेकेंगे और हमें उसे दबा दबा कर अच्छी तरह से सेकना है, जिससे कि किसी भी तरह का कोना कच्चा ना रहे, चारों तरफ अच्छे से सीख जाइए। तो इस तरह से हम हल्के हल्का हल्का से प्रेस करते रहेंगे और पराठों को अच्छे से सेकेंगे और सारे पराठे को मैं इस तरह से सेक लूँगी। और मैं इसे खोल कर भी आपको दिखाऊँगी कि हाँ, इस तरह से बेलने से पराठा कैसा बनता है, अंदर कैसे स्टफिंग स्प्रेड होती है। तो इस तरह से मैं सारे पराठे को बेल लेती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गोभी के पराठे ये बहुत ही अच्छे बन के तैयार हो गए। हर घर में आप सीजन में बनता ही है, लेकिन किसी का फट जाता है, कोई स्टफिंग की प्रॉब्लम आती है, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगी तो आपकी स्टफिंग भी अच्छी बनेगी और पराठा भी। तो मैंने सारे पराठे को इस तरह से बेल लिया और सीख कर तैयार कर लिया है और बटर के साथ यहाँ पे मैंने सर्व कर दिया है कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ। और मैं आपको इसे खोल कर भी बताती हूँ, आप देख सकते हैं कि अंदर स्टफिंग कोने कोने तक लग चुकी है, ऊपर से नीचे से चारों तरफ से अच्छे से स्टफिंग लग चुकी है और बहुत ही अच्छा हमारा पराठा बन के तैयार हुआ है। तो ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में भी बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Bye bye.